नमस्कार मैं हूँ आपके साथ कंचन भारत वाज और आप देख रहे हैं हमारा ये टिप चानल जीवन कोश आज कल आफ्टर मील टी का ट्रेंड बड़ा आमसा हो गया है लेकिन सच तो ये भी है कि ये आफ्टर मील टी जगजब के फायदे भी देती है अब वो समय है जब लोग वापस आयरवेद की तरफ जा रहे हैं आयरवेद अब हाई क्लास लोगों के बीच भी पॉपलर हो रहा है तो चलिया आज के वीडियो में हम ऐसी ही एक आयरवेदिक आफ्टर मील टी की बात करेंगे जो बनाने में जितनी आसान है उतनी ही सेहत को कमाल के फायदे भी देती है हम बात कर रहे हैं जीरा, धनिया, सौफ्टी की ये गजब की हरबल अईरवेदिक चाय है जिसके फायदे जानकर आप आर्ट से ही इसको अपनी डाइप में शामिल कर लेंगे इसे आप डीटॉक्स टी भी बोल सकते हैं तो सबसे पहले जान लेते हैं कि इस चाय को बनाया कैसे जाता है दोस्तो इस चाय को CCF टी भी बोला जाता है क्यूंकि इसमें क्यूमिन, कोरियंडर और फिनल का इस्तिमाल होता है इसके लिए आपको बराबर मात्रा में क्यूमिन यानी जीरा, कोरिएंडर यानी धनिया और सौफ को मिलाना है जैसे अगर आपने 6 चमच जीरा लिया है तो उतना ही धनिया और उतनी ही सौफ ले ले आप इस मिक्स्टर को एक बार में ही बना कर रख सकते हैं बराबर मात्रा में सब ले लें और एक काँच के जार में स्टोर कर लें और जब भी आपका चाय बनाने का मन करें तो एक गलास पानी में एक चमच डाल कर 6-7 मिनट उबाल लें और चान कर पी लें इस चाय की खास बात ये है कि इसे आप ठंडा या गरम कैसे भी पी सकते हैं अगर आपको इसका टेस्ट अच्छा ना लगे तो थोड़ा सर शहद मिला सकते हैं लेकिन अच्छा ये ही होगा कि आप इसमें बिना और कुछ मिलाए पिएं आप इसको सुभा बना कर थर्मस में रख सकते हैं और पूरा दिन भी पी सकते हैं खास कर जब आपने हैवी खाना खाया हो तो इस चाय को जरूर पीएं क्योंकि ये आपके डाइजेशन को चुस्त दुरुस्त रखती है तो चलिए आप बात करते हैं CCFT के फाइदों की ये तो हम आपको बता ही चुके हैं कि ये कमाल की डाइजेशन टी है तो खाने के बाद इस चाय को पीने से आपकी पाचन सम्मंधी दिकते भी दूर होती है ये आपके शरीर से टॉक्सिंस को बाहर निकालने में भी मदद करती है इसमें हम होल सीड यानि साबजीरा, धनिया और सौंफ का इस्तिमाल करते हैं जो इसके फाइदों को दो गुना बढ़ा देता है किड्नी और यूरिनरी ट्रैक को स्वस्थ रखने में भी ये मदद करता है आप इस चाय को डेली भी पी सकते हैं दिन में एक से ज्यादा बार भी पी सकते हैं ये आपको फायदा ही देगी ये चाय जहां पाचन अगनी को बनाए रखने का काम करती है वहीं साबुद धनिया की वचह से ये सूधिंग इफेक्ट भी देती है जीरा को तो सदियों से पाचन में मदद के लिए जाना गया है और इस्तमाल भी किया जाता है सौफ पेट फूलने की दिक्कत से आराम देती है मेंटल इलर्टनेस बढ़ाती है यानि ये तीनों एक साथ मिलकर पेट की सारे दिक्कतों को दूर कर देती है अब जब पेट की सारे दिक्कते दूर रहेंगी पाचन सही रहेगा ब्लोटिंग वेगेरा की दिक्कते भी नहीं होंगी टॉकसिंज शरीर से बाहर निकलते रहेंगे तो अतरिक्त फैट कम होगा और वजन कम यानि वेट लॉस में भी आपको मदद मिलेगी तो ऐसी ही अनेक फायदों से भरी है CCFT तो चाय कॉफी की जगा इस healthy detox digestive tea को बनाए अपने routine का हिस्सा और रहे स्वस्त इसका कोई side effect नहीं है लेकिन अगर आप pregnant है या बच्चे को दूद पिलाती है या आप किसे critical medical condition से चूट रहे हैं तो अपने डॉक्टर से सलहा के बाद ही इसका सेवन करें फिलाल इस वीडियो में इतना ही ऐसे ही कई और वीडियो हम आप के लिए लेकर आएंगे लेकिन उससे पहले आप हमारे चैनल सब्सक्राइब करना बिल्कुल मत भूलिए